चूहा हाथी के पास गया और बोला हाथी दादा हाथी दादा क्या आप मुझे आपकी लूंगी दो दिन के लिए दोगे? तुम उसका क्या करोगे? मेरे बेटे की शादी है उसमें तंबू लगाना है उसे देखो पता नहीं लोग महिनों बिना नहाएं कैसे रहते हैं मुझे तो 28 वे दिन ही खुजनी होने लगती है आपके पास टूत ब्रश है? ब्रश नहीं है पेस्ट है अच्छा आपके पास पावडर होगा? पावडर नहीं है क्रीम है क्रीम नहीं चाहिए डॉर्ज मिलेगी वार्टो कल ही खत्म हो गई मौम बत्ती है खेर ताला तो होना ही चाहिए हैं दूप? जी नहीं उसे अपनी दुकान पर लगा कर आप गर पर आराम कीजे अरे यार मुझे ये बताओ जहां ज़्यादा बारिश होती है वहां क्या पाया जाता है? हाँ हाँ चाता तीन दोस्त आपस में गपशप कर रहे थे प्रश्ण हुआ कि किसी दिन सोकर उठने पर हम को यह पता चले कि हम लखपती बन गए हैं तो हम क्या करेंगे? हम तो सीथे पैरिश जाएंगे और खूप मजे करेंगे मैं किसी लाप्रब गारो बार में रुप्या लगाऊंगा मैं तो फिर सोनी की कोशिश करूँगा और तब तब सोता रहूंगा जब तक करोड़ पती न बन जाऊंँ अरे मन्नो, भूद, वर्तमान और भविश्य से तुम क्या समस्ते हो अरे दीदी बात है जी, मेरे दादा जी भूद, मेरे पिता जी वर्तमान और मैं उनका भविश्य हूँ रेल की राया इतना अधिक बढ़ जाने पर भी यात्रियों की संख्या में वृत्धी हो रही है इसका कारण बताईए इसका कारण यह है कि हर एक आदमी यही सोचता है कि अगले साल की राया और बढ़ जाएगा इसलिए अभी यात्रा कर ली जाए शिक्षक ने सभी छात्रों को गास खाती हुई गाय का चित्र बनाने को कहा सभी छात्र चित्र बना रहे थे कल्पेश ने अपना पन्ना खाली छोड़ दिया चलो शात्रों आज हम गास खाती हुई गाय का चित्र बनाएंगे कल्पेश इस चित्र में गास कहा है सर गास तो गाई खा गई अच्छा तो गाई कहा है वो तो गास खा कर चली गई अरे यार, आज तो मम्मी ने मुझे चाटा मारा मुझे तो मम्मी से ज्यादा पापा का चाटा पसंद है क्यों? क्योंकि पापा प्रती चाटा पांच रुपे देते है